नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं Aarogya Setu app को किस तरह से आपको डाउनलोड करना है, क्या उसके बेनिफिट्स हैं, क्योंकि सरकार हमें बार बार कह रही है कि Aarogya Setu app जो है वो डाउनलोड कीजिए, दूसरों को भी करने में मदद करवाइए, क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं दोस्तों। ये आपके पास जो लोकेशन है आपकी उसको ट्रैक करती है और उस लोकेशन के हिसाब से जिस तरह की आप लोग इन्फॉर्मेशन दे रहे हो उसमें उसी तरह से वो आपके पास उस चीज़ को फॉलो करते हुए आप लोगों को वहीं कहीं ना कहीं उसकी हेल्प मिलती है। तो इसलिए आप लोग जो है इस पे स्पेशली फोकस रखें दोस्तों, और जो स्पेशली आप लोग फोकस रखोगे तो आपका ही बेनिफिट है, आपके परिवार का भी उसमें फायदा है। तो इसलिए आज Aarogya Setu app जो है उसके बारे में हम लोग समझते हैं, Aarogya Setu app का किस तरह से आपका फायदा है। सबसे पहले आप लोगों को अपने फोन के प्ले स्टोर में जाना है दोस्तों, और इस प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको यहाँ पे अपना सर्च करना है Aarogya Setu app. इसमें जैसे ही आप लोग सर्च करोगे Aarogya Setu app, ये देखिए दोस्तों, ये आपके पास Aarogya Setu app है। क्योंकि मैंने पहले डाउनलोड की हुई है तो इसलिए ये आपके पास दिखा रहा है। तो अब हम चलते हैं जहां पे आपके पास वो डाउनलोड की हुई है। ये आपके पास इसका आइकन दिखाएगा दोस्तों, ये आपका आइकन बना हुआ है Aarogya Setu app. क्योंकि मैंने दो दो की हुई है इसीलिए आपके पास दो नंबर्स पे चालू है आपकी। तो एक नंबर पे मैंने हटा के और उस नंबर को आपको रजिस्टर करके दिखाऊंगा किस तरह से आप लोगों को अपना नंबर रजिस्टर करना है। तो इसलिए इस पे स्पेशल फोकस करें। सबसे पहले आपको इस पे क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद आपको ये इंटरफेस दिखेगा। इस इंटरफेस पे आपका लिखा हुआ है each one of us has the power to help prevent the spread of the corona virus. सब जो है हम लोग ये, ये पावर है कि आपके पास कहता है कि दूसरों को बचाने की, उसको कोरोना वायरस को बिल्कुल भी ना फैलने दें। इन हिंदुस्तान, इन इंडिया, भारत में हम लोग कोशिश करें, ये प्रत्येक का आपका कर्तव्य है कि आप लोग उसको बिल्कुल भी इतनी पावर आपके पास कि नहीं फैलने देंगे आप किसी भी सूरत में। Would you like to to be kept informed if you have crossed path with someone who has tested corona 19 positive. आप लोग जो है उसमें वो उसमें इसकी इंफॉर्मेशन दे सकते हो यदि आपने जो वो पाथ है वो क्रॉस किया है बेसिकली आपके पास कि जो आपके पास कोई भी पॉजिटिव था 19 टेस्टेड जो किया था, तो आप उसके या तो संपर्क में या इस तरह का, तो बेसिक क्या है इसमें शो किया हुआ है। नेक्स्ट जो प्रोसीजर आपके पास इसमें बताया हुआ है कि Aarogya Setu track through a Bluetooth, ये आपके पास इसमें ब्लूटूथ आएगा, वो आपका कंटिन्यू रन करता रहेगा, लोकेशन जनरेट रहेगी by social graph, your interaction with someone who could have. तो इस तरह का बेसिकली आपके पास ये शो किया हुआ है। Simply install the app, switch on Bluetooth and your location, उसमें ब्लूटूथ लोकेशन जो है दोनों ऑन करनी है। Set location sharing to always, जो लोकेशन शेयरिंग है वो ऑलवेज उसमें ऑप्शन करना है। इसके बाद आपके पास जो फ्रेंड्स हैं, फैमिली मेंबर्स हैं, उनको इनवाइट करना है कि Aarogya Setu app आप भी डाउनलोड कीजिए। तो ये आपके पास बेसिक प्रोसीजर है। नेक्स्ट आपके पास फिर से इसी तरह का एक इंटरफेस दिया हुआ है। तो ये आपके पास अलर्ट्स बताए हुए हैं कि क्या आपके पास इनका बेनिफिट है, क्या आपके पास करने का इसका फायदा है। नेक्स्ट एक और इंटरफेस आएगा दोस्तों, ये आपका। तो कोशिश कीजिए आप लोग कि ज्यादा से ज्यादा लोग प्रोटेक्ट रहें, ज्यादा से ज्यादा जो पीपल्स हैं उनको हम लोग वहां पे इन्वाइट करें, उनको इस तरह से आप लोग रखें।
इसके बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर नाउ पे क्लिक करना है। ये आपका हो जाएगा रजिस्टर नाउ. अब इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशन है, क्योंकि ये ऐप दोस्तों बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, भारत सरकार की है और आपके पास सरकार की जो ऐप है वो आपकी बिल्कुल एकदम वायरस फ्री है, किसी भी तरह की आपको दिक्कत नहीं आएगी, किसी भी तरह का आपका जो भी डाटा है वो कहीं पे बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि ये हमारे देश की ऐप है। ये इस सरकार में स्पेशली बनाई हुई है लोगों को जो है बचाने के लिए, लोगों को कोरोना फ्री करने के लिए। आपके पास अब ये टर्म और कंडीशन हम लोग इसमें एग्री करेंगे। एग्री करने के तुरंत बाद आपके पास पूछेगा कि जो डिवाइस की लोकेशन है उसको अलाउ करना है या डिनाई करना है, तो आप लोग उसको अलाउ करेंगे दोस्तों। यहाँ पे आप लोग ये इसको अलाउ कर दिया। अब अलाउ करने के बाद आपको ये फोन नंबर मांगेगा, तो इसमें अपना फोन नंबर देना। इसके तुरंत बाद आपका ओटीपी आएगा, क्योंकि ये मैं आपको यहाँ पे फोन नंबर शो नहीं कर सकता दोस्तों, तो आपको जैसे ही इसके आगे का प्रोसीजर है वो फिर बताता हूँ। अब मैंने इसमें फोन नंबर डाला दोस्तों, इसके बाद मेरे पास वो ओटीपी आया है। अब इसमें मैं अपना वो ओटीपी जो है वो डाल देता हूं कि किस तरह से आपके पास ये ओटीपी की मदद से आपका रजिस्टर हो जाएगा। इससे पहले वाला जो था उसमें मैंने अपना फोन नंबर डाल दिया था, तो आप भी अपना फोन नंबर डालिए और उसके बाद मेरे पास जो ओटीपी आया है वो मैं डाल लेता हूं दोस्तों, इसमें फिर एक्सेस कर लेता हूं। ये मैंने ओटीपी डाल लिया है दोस्तों और मैं इसको रन कर रहा हूं। इसके बाद तुरंत बाद आपके पास वो इंटरफेस आया था और अब आपके पास ये दिखा रहा है Aarogya Setu app, ये आगे वाले पेज पे इसमें पहुंच चुका है। अब ये कुछ डिटेल्स मांगेगा, personal details, what is your gender आपके पास पूछेगा। तो सबसे पहले आप लोग जो भी अपना जो जेंडर है आपके पास, मेल है या फीमेल, कोई भी जो भी आपका कर रहे हैं तो वो आपका इसमें क्लिक करेंगे हम लोग। ये क्लिक कर दिया। इसके बाद आपका फुल नेम मांगेगा दोस्तों, तो फुल नेम अपना जो भी है उसको हम लोग इसमें फिल कर देंगे। इस तरह से फिल कर दिया दोस्तों। अब नेक्स्ट का जो पेज है उस नेक्स्ट के पेज पे क्लिक करेंगे हम लोग यहाँ पे। इसके बाद आपकी एज पूछेगा कि एज कितनी ईयर्स हो गई आपको, तो ये आपका एज का हम लोग इसमें बनाएंगे। तो एज करने के तुरंत बाद जो ये आपके पास फिर से नेक्स्ट है, तो नेक्स्ट हमें प्रेस करना है। ये नेक्स्ट आपके पास अब प्रोफेशन पूछेगा, इसमें जो भी आपके पास प्रोफेशन है वो आप दे सकते हैं या फिर अपना नन ऑफ अबव करके इसमें आगे फॉरवर्ड कर सकते हैं। तो ये आगे अब आपके पास तो कहता है कि countries travel outside in last thirty days, कि किस कंट्री में आपके पास लास्ट थर्टी डेज में कहीं आपने कोई ट्रेवलिंग की है कि नहीं की है। तो ये आपके पास दोनों ऑप्शन आएंगे कि आपका कंट्री है वो भी आपके पास नीचे लिस्ट है और आपके पास जो नन है तो फिर नन नहीं किया है तो मतलब नन हो गया आपका। अब फिर से आपके पास वो नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा दोस्तों, तो आपको नेक्स्ट इसमें प्रेस कर देना है इस तरह से। अब आगे कहेगा, कहता है कि ready to volunteer in the time of need, जब आपकी जरूरत है एज ए वॉलंटियर लोगों की सेवा करने की, तो उस समय क्या आप लोग रेडी हैं कि नहीं है, तो वो आपको प्रेस करना है यस या नो। तो ये मैं यस कर रहा हूं दोस्तों कि कहीं भी कोई जरूरत पड़े। अब कहता है कि ये सारी चीजें हो गई आपकी, अब now you are going for submission, तो सबमिट कर देंगे हम लोग, या कोई चेंज करना है आपको तो you can reset this. तो अब हम लोग इसको सबमिट कर देंगे दोस्तों, तो ये आपका सबमिट हो गया।
अब सबमिट के बाद कहता है कि आर you feeling well, ये इस तरह के क्वेश्चन पूछ रहा है। हम लोग अच्छा फील कर रहे हैं, यस तो यस या फिर नो। तो वो नो करोगे तो भी उसमें आपकी मदद करेगी सरकार की, रियलिटी में आपको कोई प्रॉब्लम है, आपके फैमिली मेंबर्स को कोई प्रॉब्लम है तो उसमें करेगी। Take 20 second self assessment test. अब ये एक सेल्फ असेसमेंट टेस्ट लेगी, आपको एक्सेस करेगी कि किस तरह की आपके पास कोई प्रॉब्लम है या नहीं है, वो सभी चीजें इसमें पूछेगी। और अगर बाद में करना चाहें तो लेटर ऑप्शन कर सकते हैं। तो यस हम लोग दबा के देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शन आते हैं। अब ये वेरीफाई कर रहा है तो कहता है कि ये आपके पास करेक्ट आंसर देना उसमें कि जो भी आपका सही चीज है उसी हिसाब से तो आपको उसकी में बेटर सपोर्ट मिलेगी। तो okay got it. Got it करने के बाद इसका पहला क्वेश्चन आया, please note that information from this chat will be used for monitoring. वो आपको मॉनिटर कर रही है, वो आपको चेक कर रही है। And management of the current health crisis and research in the fight against the COVID nineteen. जो भी आपकी टीम लगी हुई है वो बेसिकली इस जो एक महामारी जो प्रॉब्लम फैली हुई है उसको उससे लड़ने की आप लोगों के लिए वो पूरा वर्क कर रही है और आपका जो करंट हेल्थ है वो उसके बारे में जानने की कोशिश कर रही है। Please note that information from this chat will be used for monitoring and management of the current health crisis and research in the fight against COVID nineteen. वही लाइन लिखी हुई है। Are you experiencing any of the following symptom? क्या आपको कोई कफ की प्रॉब्लम है, क्या आपको कोई फीवर की प्रॉब्लम है, या डिफिकल्टी इन ब्रीथिंग, कि ब्रीथिंग करने में कोई कहीं प्रॉब्लम तो नहीं आ रही है। आ रही है तो इसमें लिखेंगे, मेंशन करेंगे, अदरवाइज आप लोग इसमें नन ऑफ अबोव पे चले जाएँगे। तो ये आपके पास नन ऑफ अबोव हो गया। Have you ever had, had any of the following, क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है? डायबिटीज की प्रॉब्लम है, हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, लंग डिसीज है, हार्ट की कोई डिसीज है, या फिर नन ऑफ अबव है। तो वही आप लोग मेंशन करेंगे इसमें। तो मैंने जैसे किया कि कोई प्रॉब्लम नहीं है तो इसमें ये करेंगे। Have you travelled anywhere internationally in the last 14 days, last के 14 डेज में कहीं कोई आपने इंटरनेशनली ट्रेवल तो नहीं की है। तो लॉकबंदी है क्योंकि, तो बहुत अच्छी बात थी, भारत सरकार ने इसमें लॉकबंदी बहुत जल्दी कर दी थी, लॉकडाउन कर दिया था, तो लॉकडाउन की वजह से आपके पास वो फ्लाइट वगैरह सब बंद कर दिया था, तो वो ऐसे ही बहुत अच्छा काम हो गया था। तो इसलिए यहाँ पे वही ऑप्शन हम लोग क्लिक करेंगे। अगर क्लिक यस पे किया तो आपके पास इसका मतलब कहीं पे गए हो, हैव यू ट्रेवल्ड, और नो करते तो आप लोग उसमें नो। तो ये आपके पास लेटर वापस आ गए हम लोग, उसमें आपके पास वो क्लिक हो गया था दोस्तों। तो इसमें बैक करके वो भी हम लोग कर सकते हैं कि नो, वो मेरे से गलती से हो गया था। तो इस तरह से आपका ये एक्सेस हो गया है। इसके बाद आपके पास ये इसमें चीजें लिखी हुई है, ये रिकमेंड करते हैं कि होम क्वारंटाइन आप रहो, take self assessment test every day. आपके पास if you show all symptoms call helpline, अगर कोई भी इनमें सिम्टम दिखता है, आपको प्रॉब्लम दिखती है, तो आप लोग दोबारा हेल्पलाइन को कर सकते हो। यहां से वो टेस्ट दोबारा से कर सकते हो और करने के बाद आप लोग वो नो का ऑप्शन कर सकते हो। तो इस तरह से आप लोग जो भी इसमें प्रोसीजर करना चाहो वो आप लोग इसमें कर सकते हो, लेकिन चेंज कर देना वो दोस्तों, अगर आपसे भी कोई गलती से हो जाए तो उस चीज को सही से कर लेना। अब ये कुछ चीजें बहुत अच्छी दे रखी है। How do I home quarantine, quarantine के टाइम आप लोग हैंड जो वॉश है वो प्रॉपर करें, कोशिश करें 20 सेकंड्स तक वॉश करें कम से कम। मेंटेन 6 फीट डिस्टेंस, 6 फीट कम से कम आप लोग डिस्टेंस रखें एक दूसरे के बीच में, कोशिश करें कि 2 मीटर तक रखें, मैं तो ये कहता हूं।
Don't share towel and utensils, अपने बर्तन और अपना जो टावल है उसको किसी के साथ में आप लोग शेयर ना करें। डू नॉट हैव विजिटर्स, अपने जो भी विजिटर्स हैं आप लोग उनको कोशिश करें कि ना ना आने दें ताकि आप लोग सेफ रहेंगे रहोगे। हाउ टू स्टे सेफ, उसके लिए आपके पास ये एक यूट्यूब पे दिया हुआ है किस तरह से आप लोग सेफ रहोगे। ये अमिताभ बच्चन जी ने भी अपना मैसेज दिया हुआ है कि हाउ टू अवॉइड द जो है आपके पास कि दूसरे पीपल से मिले नहीं मिले उसके लिए किस तरह से अवॉइड करना है, तो वो सारी चीजें दी हुई है। तो यहाँ पे ये ऑप्शन बहुत अच्छे दिए हुए हैं कि इस समय आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है। कोविड नाइनटीन डू क्या करना है, ये परली, जो परली तरफ आपके पास इस साइड में आपका दिया हुआ है, ये आपके पास कि मुंह पे मास्क लगाए, इसमें नहीं लगा, लगाया हुआ दूसरे ने। लर्न मोर अबाउट कोविड नाइनटीन और जानना चाहते हो, सेफ्टी मेजर्स अगेंस्ट कोविड नाइनटीन, तो किस तरह से अपनाएंगे, किस तरह से हैंड वॉश करेंगे, कोई हेल्पलाइन नंबर आपको चाहिए। ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का भी मैसेज है कि it is an important setup in our fight against COVID nineteen by leveraging technology it provides the important information, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देता है। As more and more people use it, it its effectiveness will increase. इसकी जो आपके पास जो आपके पास इफेक्टिवनेस है, जो क्षमता है आपके पास, जो आपका ऊपर जो इंपैक्ट डालेगी, तो कहता है कि that will definitely increase. I urge you all to download it. ये आपके पास प्रधानमंत्री जी अपील कर रहे हैं बार बार कि इसको डाउनलोड करें, वो आपका बेनिफिट है। ये कहता है कि नीचे पीएम केयर्स में डोनेशन देने के लिए ये आपके कुछ नंबर दिए हुए हैं, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के आपके अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, ये सब दिए हुए हैं। अगर आप यूपीआई आईडी से देना चाहते हो तो यूपीआई आईडी का भी ऑप्शन है। तो वो कहता है जैसे भी आप लोग उसमें करना चाहो लोगों की हेल्प, तो वो हेल्प कर सकते हो दोस्तों। तो ये आपके पास गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपका दिया हुआ है। इस तरह से आप लोग अपने आप को दिखा सकते हो, बता सकते हो। ये दोबारा से वही ऑप्शन आ गया जो मैं बता रहा था कि आपके पास ये किस किस तरह की प्रॉब्लम है, तो नन ऑफ अबव हो गया आपके पास, दोबारा से उस मॉनिटरिंग पे हो गया, नन ऑफ अबव, इसमें भी आपका कोई प्रॉब्लम नहीं थी। हैव यू ट्रेवल्ड एनीवेयर, तो नो का ऑप्शन जो मैं बता रहा था आपको। तो आगे ये आ गया, I have recently interacted और lived with someone who had corona positive, तो नहीं थे हम लोग। I am a health care worker and I examine a COVID nineteen confirm case without protective gear, ये भी आपका नहीं है, तो इसमें भी नन ऑफ अबव हो गया। तो इस तरह से आपके पास ये ये आ गया। Your infection risk is very low, we recommend that you stay at home to avoid any chance of exposure to the novel corona virus. Retake the self assessment test if you develop symptom और come in contact with a COVID nineteen confirm patient, do visit. अगर आपके पास कहता है कि किसी भी कोरोना नाइनटीन पेशेंट के गलती से भी आप लोग आ गए हैं, उसके जो है आपके नजदीक आ गए, कॉन्टेक्ट में आ गए, तो इस पे आप लोग विजिट करने की कोशिश करें, अपने बारे में पूरा बताएं, वैसे इससे पता लग जाएगा। तो नो दबाया तो आपके पास जो इन्फेक्शन जो रिस्क है वो आपका बिल्कुल लो है, क्योंकि दोस्तों आप लोगों की अभी कोई रिपोर्ट ऐसी थी नहीं जो आपको परेशानी करे, आपको प्रॉब्लम करे। अदरवाइज आप लोग उसमें हॉस्पिटलिटी आपको बहुत क्विक टाइम पे मिल जाएगी यदि कोई प्रॉब्लम होती है या घर में किसी को प्रॉब्लम रहती है। तो आप लोग इसमें ओके दबा दोगे और फिर वही इंटरफेस आएगा जो मैं बता रहा था। तो एक बार तो हम लोग इसके बारे में बता चुके थे, तो ये सेल्फ असेस है, ये दोबारा से असेस कर लिया हमने। एक्सेस असेस करने के बाद आपको ये पता है कोविड की कोई भी अपडेट आती है वो ये डेली की आ रही हैं कि इंडिया में आपके पास कितने हैं, इंडिया में आपके पास महाराष्ट्र में कितने हैं, सभी जो स्टेट वाइज है वो आप लोग देख सकते हो। तो इससे ज़्यादा घबराने की जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये महामारी फैली हुई है, फिर भी हमारी सरकार ने इस पर बहुत कंट्रोल किया है। सरकार ने अपना दिन रात एक किया हुआ है, हमारे प्रधानमंत्री जी ने दिन रात एक किया हुआ है आप लोगों को बचाने के लिए, हमें सबको बचाने के लिए। तो इसलिए आप भी इस पे करने की कोशिश करें दोस्तों, और जरूर करने की कोशिश करें। ई पास यदि आपने कहीं जाने के लिए लिया है तो उसमें ये आपके पास क्वेश्चन होंगे, फिर आपके पास वो ई पास आपका अवेलेबल हो जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप लोग इसको कर सकते हैं। किसी को भी शेयर करना चाहो तो ये शेयर का ऑप्शन है, तो इसको शेयर कर सकते हो, उससे भी डाउनलोड करवाएं। ये बहुत अच्छी ऐप है और बहुत ही काम आने वाली ऐप है। तो ये था आज हमारा कि Aarogya Setu app जो है, उस Aarogya Setu ऐप्स का क्या बेनिफिट है, क्या एडवांटेज है, किस तरह से हम लोग इसको डाउनलोड करके भारत सरकार का जो जो प्रोग्राम चल रहा है, जो आपका कोरोना से बचाने के लिए जो प्रोग्राम चल रहे हैं, तो उसमें किस तरह मदद कर सकते हैं, तो जरूर करें। सभी से मेरा निवेदन है, सभी जो भी लिसनर हैं वो इसको जरूर करें। वेरी वेरी thank you दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।